कैसे हैं आप दोस्तों आज आपको बताने वाला हूँ जैसा ही आपको बता होगा Samsung का Galaxy S23 को launch कर दिया गया है जिसको कल की देट में launch किया गया है उस launch के साथ उस hindsight में आपको One UI 5.1 मिलने वाला है मतलब कि उसके साथ One UI 5.0 5.1 को भी load कर दिया गया है 5.1 में और 5.0 में कुछ बेसिक्स फीचर्स मतलब सेम है और मेंली कुछ वहाँ पर फीचर्स को चेंज आउट किया गया है जैसा कि कुछ नए अपग्रेट होता है कुछ नगोच चेंज होता है तो One UI 5.1 में भी बहुत सारे नए फीचर्स आड़ोन किये गए फिल आली है अभी आपको प्रिइंस्टॉल मिलने वाले आने वाले टाइम पर यह बहुत सारे डिवाइस में सैम्संग के रोलाट होने वाला है तो सबसे पहले जिन डिवाइस पो यह अपडेट मिलेगा उन डिवाइस की नाम मैं आपको आज बताने वाला हूँ जो की पहले मिलेंगे तो प्रीमयओं स्कुल को ही मिलेगा प्रीम्यम पो ले थो एपे लिस्ट के नाम है सब्से 170 टूस fon H21, H22, H21 Plus, H21 Ultra, H21 FE, Galaxy Z Series, Galaxy Z Flip 5G, Galaxy Z Flip 3, Galaxy Z Flip 4, Galaxy Z Fold 2, Galaxy Z Fold 3, Galaxy Z Fold 4, ये भी मैं आपको लिखके बता रहा हूँ, इन डिवाइस में One UI 5.1 के अब्डेट जल्दी रोलाट हो जाएंगे, उसके पाद कुछ टाइम बात आने वाले टाइम पे, कुछ टाइम बात ये सैमसंग के A-Series, M-Series, mid-range वाले फॉन्स में रोलाट होना चालू होँगे, तो सबसे पहले इन सीरीज पर या होन सकते हैं, इन हैंड सेट पर ये One UI 5.1 मिलने वाला है, तो इसमें कुछ बेसिक्स नए फीचर दिये गया है, जैसे कि वहाँ पर आपको जो बैटरी का विजाट दे दिया गया है, बैटरी का विजाट जैसा कि अगर आपने कभी आईफोन यूज करा हो, यगर आपने आईफोन में देखा हो, वहाँ पर अगर आपको बैटरी के सरकल बन के आएंगे, उसके बगल में वहाँ पर आपको बैटरी का मिलने वाला है, और भी कुछ नएने फीचर आड़न किये गए, जैसी ये रॉलाउट होगा तो उसके फीचर के बारे में भी बताया जाओंगा, आज मैं आपको सिंबल बताने वाला था कि कौन कौन डिवाइस में ये रॉलाउट होने वाला वो मैंने आपको बता दिया, अमीर है कि आपको मेरे वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंकियो दोस्तों, ऐसी नई अपडेट्स के लिए मेरे चैनलों को ज़रू सब्स्राइब कर लेना, क्योंकि मैं जैसी नई अपडेट्स आईगी, सबसे बहले आपको बताऊंगा, तो मैं इस्टाग और फेस्टाग और फेस्टाग करना ना मुलिएगा, जिसका लिंक आप कुछी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो थैंकियो दोस्तों,